नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हितेश जोशी। जैसा कि आपको पता है दोस्तों, कल भी मैंने बहुत सारे सवाल कराए थे उत्तराखंड के। रोज़ मैं उत्तराखंड जीएस कभी कुछ सवाल डालते रहूँगा, पीवाईक्यू पेपर डालते रहूँगा दोस्तों। और जैसे ही लोअर पीसीएस का नोटिफिकेशन आएगा वैसे ही हम रीजनिंग शुरू कर देंगे दोस्तों। रीजनिंग मैं ब्लैक बोर्ड में कराऊंगा, इतना ज़रूर मैं कर सकता हूँ आपके लिए। और बाकी सवाल जितने हो पाएंगे अपनी तरफ से उतने सवाल की प्रैक्टिस कराई जाएगी। और अगर अगर दोस्तों अगर आपको थ्योरी पढ़नी होगी तो ज़रूर आप मुझे बता सकते हैं, मैं जीएस और उत्तराखंड दोनों की थ्योरी शुरू करवा सकता हूं आपको। अगर आप वो भी सिर्फ डिमांड में करूंगा, अगर अगर आपको ज़रूरत है दोस्तों तो तब, वरना सवाल मेरे हिसाब से इनफ है। अगर सवाल जिसने कर दिए तो वो सब कुछ कर गया दोस्तों। ना समय वेस्ट करते हुए ज़्यादा हम शुरुआत करते हैं मित्रों। देखिए लगातार ऐसे सवाल आते हैं, पीसीएस ट्रिपल एससी पढ़ाई में रहना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। मेरी जो टारगेटिंग है दोस्तों, वो अगर एक बच्चा भी अगर मेरी इस मदद से अगर उसको थोड़ी भी मदद मिलती है तो मैं उसमें ही खुश हूँ। मेरे कोई नहीं, मेरे पचास साठ सब्सक्राइबर हो रही तो उसमें ऐसा नहीं कि मैं सब्सक्राइब के लिए या लाइक शेयर करेंगे आप उसके लिए मैं बना रहा हूँ वीडियो। मेरा जो है, मेरा ये है कि जितने से जितने गरीब छात्र और जितने गांव पहाड़ के छात्र हैं उन तक मौका मिले, उन तक शिक्षा पहुंचे, उनको पता चले कि आखिरकार किस पैटर्न पे और किस तरह के सवाल आते हैं, क्या-क्या हमको करना है। और बाकी दोस्तों आप मुझसे ज़्यादा समझदार खुद ही हैं। देखिए कल कर दिए थे दो टू फोर्टी सेवन तक, टू फोर्टी एट से हैं। देखिए दोस्तों, उत्तराखंड राज्य की पहली नगर पालिका परिषद जो है दोस्तों, अगर आपसे ऐसा पूछा जाए तो जैसा कि आपको पता होना चाहिए दोस्तों, ये हमारी मसूरी है। आप ज़रूर कमेंट में कमेंट कर सकते हैं दोस्तों, अगर आप कमेंट करेंगे तो मुझे अच्छा लगेगा। और कमेंट करके प्लीज़ बताइए कि इसकी स्थापना कब हुई थी मसूरी में नगर पालिका की। उत्तराखंड का निम्नलिखित में से कौन सा जिला है जो राज्य की राजधानी देहरादून एवं गैरसैंण चमोली दोनों के साथ सीमा साझा करता है दोस्तों? तो मित्रों इसका उत्तर हो जाएगा उत्तरकाशी। उत्तरकाशी एक ऐसा जिला है जो राज्य राजधानी देहरादून एवं गैरसैंण चमोली दोनों से सीमा साझा करता है मित्रों। देखिए यूके डबल एस सी के पैटर्न वाले सवाल हैं बिल्कुल दोस्तों, ऐसे ही सवाल देता है यूके डबल एस सी। मिलान कीजिए, मिलान कीजिए करके, तो आप देख सकते हैं मिलान में कैसा करना है करके। देखिए मिलान कीजिए आप, आप खुद भी कोशिश कर सकते हैं। जैसा कि देखिए सबको पहले हमको पता है कि देहरादून जो है दोस्तों हमारा वो आ जाएगा कालसी, काशीपुर आपको पता है उधम सिंह नगर आ जाएगा, बागेश्वर दोस्तों आपको पता होना चाहिए गरुड़ चट्टी, गरुड़ कहते हैं, टिहरी गढ़वाल का जौनपुर दोस्तों। तो इसका अगर हम सही सुमेलित करें दोस्तों तो सी उत्तर जो है दोस्तों बिल्कुल सही हो जाता है।
दोस्तों, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? देखिए, ऐसे ही सवाल आते हैं लगातार, बिल्कुल प्रथम हर चीज़ में, प्रशासनिक सेवा में हर चीज़, चाहे गवर्नर हो, लोक सेवा आयोग हो, राष्ट्रपति हो, कोई हो, मतलब प्रथम, हमेशा प्रथम और लास्ट हमारी करंट जो है वो इंपॉर्टेंट रहते हैं। प्रथम से बहुत ज़्यादा सवाल आते हैं। देखिए, प्रथम हमारे कौन थे? एन पी नवानी, अगर आपको ऐसा क्लिक कर रहा होगा दोस्तों, सॉरी माफ़ी चाहता हूँ, नहीं दिख रहा होगा आपको, अब दिख रहा होगा। देख लीजिए, हर दूसरे तीसरे चौथे सवाल के बाद हर पीवाईक्यू आ रहा है दोस्तों, तो देखिए आपकी पीवाईक्यू की रिवीजन कितनी बेहतरीन हो सकती है यहाँ से। आप बने रहिए, नहीं भी तो लगभग पंद्रह, दस पंद्रह हजार सवाल कराऊंगा मैं आपको यहाँ से। एक किताब में पंद्रह हजार सवाल हैं, अलग पीवाईक्यू पेपर दूंगा, प्रैक्टिस सेट भी लाएंगे और ब्लैक बोर्ड में भी करेंगे। अगर आपका सहयोग बना रहा दोस्तों तो धीरे धीरे सब करेंगे। और मैं वादा करता हूँ पहाड़ क्षेत्र से ही अधिकतम बच्चे निकलेंगे, मेरा ये वादा है। अगर आप अपने पे विश्वास करते हैं तो बने रहेंगे। देखिए नेक्स्ट सवाल देखिए दोस्तों, उत्तराखंड सेवा अधिकार 2011 के तहत निर्धारित समयावधि में सेवा उपलब्ध नहीं करवाने वाले चिन्हित अधिकारी पर द्वितीय अपीलीय अधिकार दंड अब आरोपित करने हेतु प्राधिकृत है। कितने रुपये है दोस्तों पूछा जा रहा है। तो मित्रों ये हमारा 500 से 5000 तक दिया गया है। सेवा से अधिकार नियम कब निकला था उत्तराखंड में? 2011। दोस्तों डेट सहित कमेंट कीजिए, कल ही पढ़ाया था मैंने। उत्तराखंड सेवा अधिकार नियम 2011। देखिए नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ेंगे। कुमाऊं रेजिमेंट का गठन किस वर्ष हुआ? दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। कुमाऊं रेजिमेंट का जो स्थापना हुआ दोस्तों वो 1945 में हुआ था, जैसा कि आपको पता होगा। अब आप कमेंट करके बताइए कि कुमाऊं रेजिमेंट का जो हेडक्वार्टर था वो रानीखेत किस वर्ष आया था दोस्तों, ये सवाल आ चुका है। निम्नलिखित में से उत्तराखंड के, नेक्स्ट सवाल है दोस्तों, निम्नलिखित में से उत्तराखंड के किन जिलों का निर्माण 1960 में नहीं हुआ है? जैसा कि आपको पता होना चाहिए दोस्तों, ये 1960 में किन किन का हुआ है। देखिए पिथौरागढ़, उत्तरकाशी और चमोली, इन तीनों का जो है दोस्तों हमारा सीपीयू नाम से जाना जाता है। 1960 में कल बता भी रहा था, सीपीयू से जाना जाता है इनको। 1960 में इनका स्थापना हुआ था। हरिद्वार का स्थापना दोस्तों आप कमेंट करके बताइए, हरिद्वार 1960 में नहीं हुआ था, इतना मैं बता देता हूँ आपको।
भर्ती की आदेश
कमेंट करके बताइए हरिद्वार की स्थापना कब हुई और देहरादून की भी बता दीजिए, बताई दीजिए। देखिए नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, जैसा कि वादा था।
कपाल काटाउँछु।
उत्तराखंड राज्य का प्रथम बजट प्रस्तुत किया गया था किसके द्वारा? ये सवाल आया है, पहले भी देख लीजिए। लगातार सारी पीवाईक्यू हैं आपके सामने। 255 का सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों, डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक द्वारा इसको हमारा लाया गया था। उत्तराखंड राज्य में नग, नगरीय स्वास्थ्य शासन प्रणाली कब प्रारंभ हुई? नगरीय स्वा स्वायत्त शासन प्रणाली जो है उत्तराखंड में दोस्तों वो कब हमारी शुरू हुई? तो उसका उत्तर होगा 1916 दोस्तों। बिल्कुल सही, सारे पीवाईक्यू हैं। देखिए अक्टूबर 2007 से दोस्तों, अगर मुझसे कोई गलती होती है आप कुछ बता बताएँगे जैसे कि कुछ सुधार करने के लिए, तो मैं वो भी करने को तैयार हूँ दोस्तों। आप अवश्य रूप से मुझे बताइए। देखिए सारे के सारे पीवाईक्यू आप देख सकते हैं, कितना फ़ायदा होने वाला है आपको यहाँ जुड़े रहने से।